जाते जाते आखिरकार abdu rozik Khan ने sumbul touqeer Khan के साथ ऐसा क्या कर दिया कि सुंबुल की आंखों से तो आंसू बहने लगे। जी हां, सुंबुल इतना ज्यादा रोने लगी कि घर का हर एक सदस्य हैरान हो गया कि आखिर abdu rozik Khan ने ऐसा क्या कर दिया है कि sumbul touqeer Khan की आंखों से आंसू निकल रहे हैं। जी हां, आपको बता दें कि अब abdu rozik Khan के एलिमिनेशन और sumbul touqeer Khan से जुड़ी एक लेटेस्ट और बड़ी खबर लेकर हम आपके सामने आ गए हैं, जिसमें एलिमिनेशन के दौरान ही कुछ ऐसा हो गया है कि सुंबुल फूट फूट कर रोती हुई नजर आ रही हैं और घर के अंदर किसी को समझ में नहीं आ रहा कि आखिर ऐसा क्या हो गया है, अब्दू ने ऐसा क्या कर दिया है, अब्दू ने ऐसा क्या कह दिया है, आखिर क्या है सुंबुल के रोने की असली वजह, चलिए आपको बताते हैं। लेकिन इससे पहले चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में घंटी के निशान को जरूर दबा दें। आपको बता दें कि जैसा कि आप सब जानते ही हैं कि अब abdu rozik Khan का बिग बॉस का इतना लंबा सफर पूरी तरह से खत्म हो चुका है। बिग बॉस ने सबके सामने यह फैसला लिया कि सोलह साल में पहली बार ऐसा होने जा रहा है जब किसी कंटेस्टेंट को दूसरी बार घर से बेघर किया गया हो और ना तो वोटिंग के आधार पर और ना ही उसने कुछ उल्टा काम किया है, सीधा सीधा उसके काम के चलते उसे बेघर कर दिया गया हो। ऐसे में जैसे ही abdu rozik Khan Bigg Boss के घर से बाहर जाने लगे, बारी बारी से अब्दू ने हर किसी से बात की और हर किसी को ऐसी ऐसी बातें कही कि हर कोई अब्दू से, किसी को अब्दू का जाना बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। लेकिन जब बारी आई sumbul touqeer Khan की तो अब्दू ने सीधा सीधा sumbul touqeer Khan को सॉरी कह डाला। जी हां, आपको बता दें कि जैसे ही abdu rozik Khan ने सुंबुल को सॉरी कहा, सुंबुल हैरान हो गई और पूछने लगी कि तुम मुझे सॉरी क्यों कह रहे हो। अब्दू ने सॉरी के साथ साथ सुंबुल को thank you भी कहा और कहा कि जिस तरह से तुमने इतने दिनों तक घर के अंदर मेरा ख्याल रखा है, मैं जब घर के अंदर शुरू शुरू में आया था तो घर के अंदर हर कोई काफी ज्यादा स्पाइसी खाना बनाता था, काफी मिर्ची वाला खाना बनाता था जिसे मैं नहीं खा सकता था, लेकिन तुमने पूरी बिग बॉस की जर्नी के दौरान मेरे लिए अच्छा खाना बना के दिया, जिस तरह का खाना मैं खा सकूं वैसा खाना बना कर दिया। तुमने घर के अंदर मुझे मेरी मां की कमी बिल्कुल भी महसूस नहीं होने दी। abdu rozik Khan ने यह भी कहा कि सुंबुल तुम मुझसे उम्र में छोटी हो, लेकिन तुम तो मेरी मां की तरह हो, तुमने मेरी मां की तरह मेरा ख्याल रखा है। जैसे ही abdu rozik Khan ने ये सारी की सारी इमोशनल बातें सुंबुल को कही, सुंबुल की तो आंखों से आंसू ही आ गए। सुंबुल फूट फूट कर रोने लगी और सुंबुल कहने लगी कि तुम बिग बॉस के घर से जा रहे हो, इसके लिए हमें काफी ज्यादा दुख हो रहा है। आपको बता दें कि शिव ठाकरे तो अब्दू के एलिमिनेशन को लेकर इतनी जोर जोर से रोने लगे कि हर कोई हैरान हो गया, क्योंकि घर के अंदर किसी ने भी शिव को इस तरह पहले रोते हुए नहीं देखा है। ऐसे में आपको अब्दू के एलिमिनेशन को लेकर क्या कहना है हमें कमेंट करें और बिग बॉस से जुड़ी हर एक लेटेस्ट न्यूज के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।